आज के समय में Google से ज्यादा अपडेट यहाँ पे Samsung अपने फोन के अंदर प्रोवाइड कर रहा है। यार देखो यार, Samsung की एस सीरीज ऑलरेडी चार साल के android अपडेट दे रही है, Samsung की ए सीरीज के फोन में चार मेजर android के अपडेट आ रहे हैं। ये बिना Google की मदद से तो पॉसिबल हो ही नहीं सकता ना। इवन खुद सोचो कि Google ने जब अपना नया Wear OS बनाया तो पहला डिवाइस उस नए Wear OS के साथ कहां देखने को मिला? Samsung की वॉच के अंदर। यहां तक कि Samsung के फोल्डेबल के लिए वो चीजें ऑप्टिमाइज कर रहे हैं, ऐप्स वगैरह उसके लिए डिजाइन कर रहे हैं और यूआई में चेंजेस कर रहे हैं और Samsung की मदद कर रहे हैं कि किस तरीके से वो android में आगे निकल जाए, इवन खुद के Pixel से ज्यादा। और कभी-कभी तो Samsung उनकी भी मदद कर देता है Pixel की टेंसर चिप वगैरह बनाने के लिए। लेकिन बात यहाँ पे ये कि यहाँ पे Google Samsung की हेल्प इतनी ज्यादा क्यों कर रहा है? वेल, इसी के बारे में इसके बारे में बात करते हैं। और अगर आप लोग सोच रहे हो कि Samsung वाले भी तो Apple की मदद करते हैं, तो उसके ऊपर भी मैंने एक वीडियो बनाया, आई बटन में लिंक दे दूंगा, वहां जाके उसको चेक कर लेना। लेकिन सबसे पहले अब मैं बात करने वाला हूं कि Google ने यहाँ पे Samsung की इतनी मदद क्यों कर रहा है। One of the biggest reason है कि Samsung दुनिया का सबसे बड़ा Android Maker है। अब खुद देखो, दुनिया में लगभग 20% से ज्यादा smartphones आज के समय जिस कंपनी के अवेलेबल है वो है Samsung के फोन्स। यस, और देखा तो उस 20% के आधे यानी कि ग्लोबल smartphone का 10% है ना, यहाँ पे Samsung की ए सीरीज ले जाता है। और Google वालों के बात मालूम है कि Samsung ने जितनी बड़ी डोमिनेंस, जितना बड़ा मेजर मार्केट शेयर उन्होंने ले रखा है, वो चीज यहाँ पे उसके काम में आ सकती है। क्योंकि बात की जाए तो Samsung ही एक ऐसी कंपनी है दुनिया में जो अभी तक यहाँ पे टिकी हुई है। मतलब एक जमाने में नोकिया थी, नोकिया बाहर हो गई, मोटोरोला थी, उसकी हालत आपको पता है। Samsung उस जमाने से टिकी हुई है और अभी तक टिकी हुई है, तो उसकी प्रेजेंस काफी ज्यादा स्ट्रांग है और इस चीज का Google यहाँ पे फायदा उठाना चाहती है और इसीलिए Samsung को पूरा सॉफ्टवेयर सपोर्ट देती है। क्योंकि बात की जाए तो Samsung ही एक ऐसी कंपनी है आज के समय में जो कंपनी अपना खुद का ऑपरेटिंग सिस्टम बना सकती है, खुद Google की सर्विसेज को डिच कर सकती है, Google के प्ले स्टोर का कंपटीशन खड़ा कर सकती है, वो यहाँ पे Samsung ही हो सकती है। मतलब एक जमाने में हुआवे से उम्मीदें थी कि वो ये सब कर सकता है, इतनी सारी पावर थी हुआवे के पास, लेकिन हुआवे के ऊपर जब से बैन लगा तब से उसे कोई पूछता नहीं है। इसलिए अब ये बारी Samsung के साथ थी और Google को भी लगा कि Samsung को अपने अंदर ले लो, क्योंकि अगर Samsung को अगर हम अपने अंदर नहीं लेंगे, Samsung को खुश नहीं करेंगे, तो कल को जो Samsung है वो अपना खुद का ऑपरेटिंग सिस्टम बना के कुछ धमाकेदार चीजें कर सकता है। इसलिए उन्होंने उसके अंदर ले लिया। और धीरे धीरे जो प्रोडक्ट पहले लगता था Google पहले निकालेगा, वो सारी चीजें अब Samsung के साथ वो निकाल रहा है। जैसे की बात करें, Google Samsung ने पार्टनरशिप कर ली नए Wear OS के साथ। यहाँ पे Google को मालूम था कि Samsung का Tizen OS अच्छा है और Samsung को मालूम था कि Wear OS यहाँ पे काफी एक अच्छा पोटेंशियल साबित हो सकता है। जब उसके साथ एक्सक्लूसिव हो गई पहली वॉच ही Pixel वॉच की बजाय आपको Wear OS के साथ Samsung की वॉच देखने को मिल रही है, वहां पे एक एक्साइटिंग हो गई। और उन्हें मालूम था यहाँ पे Apple वॉच एक तगड़ा कंपटीशन क्रिएट कर सकते हैं, क्योंकि Samsung के पास हार्डवेयर था, Google के पास सॉफ्टवेयर था। ये चीज यहां चल गई और ऐसी चीज चली मोबाइल फोन्स में कि Apple के आईफोन्स यहाँ पे क्यों आगे निकल जाते हैं अपने सॉफ्टवेयर सपोर्ट के कारण। Samsung वालों ने यही चीज सॉल्व कर दी। आज के समय में Samsung की अपडेट सिचुएशन ऐसी है कि काफी सारे फोन में हर महीने आपको सॉफ्टवेयर अपडेट देखने को मिल जाते हैं, नए नए सिक्योरिटी पैचेस के अपडेट तो कुछ फोनों में वो महीना शुरू होने से पहले ही आ जाता है।
मेजोरिटी Samsung के फोन, लगभग सभी Samsung के फोन आज के समय में android 12 के साथ रिलीज हो रहे हैं। इसके साथ ही ए सीरीज के फोन में वो चार android वर्जन के अपडेट प्रॉमिस कर रहे हैं। मतलब कि अगर ए सीरीज का किसी ने फोन लिया आज के समय में तो अभी वो android 12 पे चल रहा है, लेकिन चार साल बाद android 16 आएगा, उसका भी अपडेट उससे मिल रहा है। ये बहुत ज्यादा कमाल की बात है। ऐसा जनरली कोई दूसरी android फोन बनाने वाली कंपनी कर ही नहीं सकती और बिना Google की मदद के तो शायद ये चीज यहाँ पे पॉसिबल भी नहीं हो सकती। तो आप देख सकते हो क्या Samsung यहाँ पे चल रही है, लेकिन वहां पे Google के साथ प्रॉब्लम है कि वो हार्डवेयर बिजनेस में नहीं चल पाए। वेल, हार्डवेयर बिजनेस में क्यों नहीं चल पाए उसके अलग रीजन है कि Pixel वगैरह निकाल रहे हैं, काफी सारी चीजें वो कर रहे हैं, लेकिन मार्केट के अंदर एक बड़ी जगह यहाँ पे अभी भी नहीं बना पाए हैं, उनके अवेलेबिलिटी का अभी भी इशू है। लेकिन ये प्रॉब्लम है ना Samsung के साथ नहीं है, और इसलिए देखा है तो Google Samsung के साथ यहाँ पे इसलिए भी जाता है कि कोई भी चीज अगर कोई भी नया प्रोडक्ट या कोई भी नई कैटेगरी यहाँ पे टेस्ट करनी है तो वो Samsung के साथ कर सकते हैं, क्योंकि उनकी मौजूदगी हर एक मार्केट पर उनका पोर्टफोलियो बड़ा है। वॉच, मोबाइल फोन तो हो गए, टैबलेट्स के अंदर उनकी मोनोपोली android के अंदर, और टैबलेट के लिए कोई नई चीज यहाँ पे डेवलप करनी Google को, वो यहाँ पे Samsung के साथ ही जाएंगे, क्योंकि खुद Google के खुद के टैबलेट्स तो यहाँ पे आते नहीं है अब। इसी के साथ ही बात करें Google का कोई फोल्डेबल आता नहीं और फोल्डेबल के लिए कोई चीज नहीं डेवलप करनी है, यूआई वगैरह ऑप्टिमाइज करना है, वो लोग यहाँ पे Samsung के पास जाएंगे, क्योंकि दूसरा सबसे बड़ा मेकर फोल्डेबल फोन में कोई है नहीं यहाँ पे, और Google के खुद के प्रोडक्ट्स नहीं आ रहे जब मार्केट में, तो ये एक यहाँ पे Samsung को काफी बड़ी एज they देता है। और Google से यहाँ पे जो हेल्प मिल रही है डायरेक्टली या इनडायरेक्टली, यहाँ पे लोग compete कर रहे हैं यहाँ पे एप्पल के साथ, क्योंकि बात किया तो एप्पल एक ऐसी कंपनी है जहां पे देखा जाए तो वो हार्डवेयर सॉफ्टवेयर पूरा एक बनाते हैं, इकोसिस्टम उन्होंने पूरा बना रखा है, और उसके रेप्लिकेशन में यहाँ पे Samsung ने भी अपना एक इकोसिस्टम बनाया है। अब वहां पे देखा तो Samsung हार्डवेयर में तो अच्छा कर रही थी, बहुत सारे प्रोडक्ट्स निकाल दिए, लेकिन सॉफ्टवेयर स्ट्रेंथ जो Google से मिली है ना, ये देख के लग रहा है कि Google और Samsung यहाँ पे डायरेक्टली एप्पल से लड़ने की कोशिश कर रहे हैं। इवन यहाँ पे तो लग रहा है कि यहाँ पे किसी दूसरी कंपनी से भी लड़ने की कोशिश कर रहे हैं जो इनकी जगह यहाँ ले सकती है, यानी कि Samsung के अलावा यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट है जो यहाँ पे एक अलग जगह बना सकती है, अमेजन अपनी अलग जगह बना सकती है, उनको भी यहाँ पे कुछ करने नहीं देंगे, शायद यही एक रीजन है। इसके साथ ही बात किया तो नॉर्थ अमेरिका में काफी अच्छी प्रेजेंस है, और कोई भी अगर मेजर चीज उन्हें लॉन्च करनी है और वो अमेरिकन मार्केट में तेजी से पहुंचानी है, Samsung है। क्योंकि देखा तो यूएसए में अगर कोई जाएगा नॉर्थ अमेरिकन मार्केट में तो वहां पर सिर्फ मोबाइल फोन में दो चीजें चलती है, एप्पल या Samsung. Android आईओएस का खेल भूल जाओ, एप्पल Samsung चलता है, तीसरे प्लेयर के लिए जगह बहुत ही कम है उधर, इसलिए वहां पर उन्हें काफी अच्छा बेनिफिट मिल जाता है। इसके साथ ही बात की जाए तो android के अंदर बहुत बड़ी डोमिनेंस बन चुकी है इस समय चाइनीज मार्केट की, और Google को पता है कि चाइनीज कंपनी सब आपस में मिल जाए तो Google के android के खिलाफ जंग बोल सकती है, और हो सकता है कि यहाँ पे android की एग्जिस्टेंस पे खतरा आ जाए, पूरा बीबी के ग्रुप एक जैसा ओएस बनाने लग जाए, Xiaomi वाले एक जैसा ओएस बनाने लग जाए, ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम आगे चल के क्रिएट कर सकता है। और इसीलिए Samsung के साथ हाथ मिलाना उनके लिए यहाँ पे समझदारी भरा फैसला बनता है इधर कि Samsung से हाथ मिला लो, यहाँ पे Samsung को फुल सपोर्ट दो और उसके बाद ये देखो कि दूसरी कंपनियां क्या कर रही हैं। तो कई बार इससे क्या रहता है कि अगर Samsung को एडिशनल बेनिफिट मिलेगा तो दूसरी कंपनी भी शायद डिस्करेज हो जाएंगी अपना खुद का ऑपरेटिंग सिस्टम निकालने के लिए। इवन बात की जाए तो इससे कई बार ये लगता है कि अगर Samsung को android वाले ज़्यादा सपोर्ट करें तो दूसरी कंपनी से बुरा नहीं मान सकती या फिर दूसरी कंपनी की सेल्स कोई हर्ट नहीं करेगा। वेल, ये चीज़ भी यहाँ पे नहीं है। एग्जैक्टली बात किया तो यहाँ पे मार्केट बहुत बड़ा है और Samsung या Google वाले कुछ भी कर दे, एक बड़ी कंपनी यहाँ पे मार्केट को गेन नहीं कर सकती। और यहाँ पे चीज़ ये रहती है कि Samsung ने अगर कोई नई चीज़ एक कंपनी के साथ टेस्ट करी तो वो हो सकता है Samsung के साथ शुरुआत करे, लेकिन आगे चल के ये सिमिलर चीज़ दूसरी कंपनीज को भी देते हैं, कहते हैं कि ये चीज़ हमने इनके साथ करी है Samsung के साथ, वो सक्सेसफुल रही है, आप भी इस चीज़ को ट्राई कीजिए। जैसे Wear OS के साथ ट्राई कर रहे हैं, हो सकता है कि फ्यूचर में जितने भी वॉचेस आपको देखने को मिलती हैं, जैसे पूरे बीबी के या Xiaomi वालों की बात कर लें, वहाँ पे आप Wear OS देखने को मिल जाए, क्योंकि अभी वो अपना खुद का RTOS ही यहाँ पे यूज़ करते हैं। बात किया तो मटेरियल you वगैरह की टेस्टिंग ये वो one ui के साथ कर रहे हैं, android अपडेट के साथ चीज़ें कर रहे हैं, और इनसे रहेगा कि कॉम्पिटिशन बढ़ेगा तो दूसरी कंपनीज भी इसी चीज़ को फॉलो करेंगी और बेटर सॉफ्टवेयर का मदद करेंगी। तो कहने का मतलब ये कि यहाँ पे android इकोसिस्टम को डेवलप करना कि कल को कोई बड़ा कंपटीशन ना खड़ा हो जाए यहाँ पे, कल को कोई दूसरी कंपनी यहाँ पे ये ना बोले कि android में मजा नहीं आ रहा, फीचर्स की कम में अपडेट्स नहीं दे पाते, चलो हम खुद का यहाँ पे बना रहे हैं, इस टाइप की कोई प्रॉब्लम नहीं हो और फ्यूचर में जो android है वो यहाँ पे Apple से लड़ सके, इसलिए यहाँ पे इस चीज़ का यहाँ पे यूज़ किया जा रहा है। और देख के काफ़ी एक इंटरेस्टिंग चीज़ लगती है कि हो सकता है कि फ्यूचर में Samsung Google की पार्टनरशिप में कुछ नई चीज़ें देखने को मिले, जैसे कोई नई डिवाइसेस, कोई नया सॉफ्टवेयर फीचर, कुछ android के नए वर्जन में कुछ नई चीज़ें जो इससे पहले हम देखी नहीं थी। और कई बार Google जो रहता है वो खुद Samsung के साथ अपने नए फीचर्स को यहाँ पे शोकेस कर देता है बजाय कि अपने Pixel फ़ोन के अंदर। ये सब चीज़ें बहुत अच्छे तरीके से चल रही है मार्केट में, देखते हैं क्या रहता है, लेकिन देख के काफ़ी अच्छा लगा कि Samsung Google की पार्टनरशिप काफ़ी अच्छी है। अगर Google के सॉफ्टवेयर वाली कुछ और अच्छी चीज़ें Samsung के अंदर आ जाओ और Samsung की हार्डवेयर कैपेबिलिटीज Google के अंदर चले जाए ना, बहुत मजा आ जाएगा। मतलब Google का Pixel, Samsung का Galaxy बहुत बड़ा कैरेट ढा सकते हैं और प्रोबेबली आईफोन का टोटली किलर बन सकते हैं। आप लोग का इस बारे में क्या ओपिनियन है कमेंट में बात बताना ना भूलना। वीडियो पसंद लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। इसी बात पर मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Good bye.